Street Fighter vs Tekken So, ये versus battle काफ़ी different होने वाली है क्योंकि इस battle में हम दो character नहीं बलकि Street Fighter और Tekken के सारे powerful characters and matchable powers के थुरू versus करवाएंगे and जैसा कि मैंने कहा कि ये versus battle थोड़ी different होने वाली है because Street Fighter और Tekken के 10 powerful characters participate करेंगे एक tournament में जिसका नाम है EX tournament क्योंकि ये बिग versus battle आपका EX brother करवा रहा है and ये battle मेरे ही channel पर हो रही है इसलिए tournament का नाम है EX tournament So, बिस tournament के rules जान लो तो Street Fighter और Tekken के 10 powerful characters tournament में participate करेंगे और tournament में ये characters एक दूसरे से fight करेंगे और जिस team को end तक सबसे ज़़ा points मिलेंगे वही team winner होगी बट ये इतना भी easy नहीं है क्योंकि दोनों team को opponents के सभी fighters को defeat करना होगा मतलब कि जो characters पहले fight जीत भी जाए उन्हें other opponent से fight करना होगा तब तक जब तक वो character win या फिर lose ना हो और ऐसा करते करते last में एक ही fighter बचेगा जिसे defeat करने के बाद opponent के team जी जाएगी so I think कि आप सब tournament का rule समझी गए होंगे and intro भी काफी बढ़ा हो गया है तो फिर जिल दिशे शुरू करते हैं वीडियो को इसलिए फटा-फट से intro लगाओ तो सबसे पहले आप लोग tournament में participate करने वाले characters की list देख लो जो tournament में fight करेंगे so team street fighter से participate करेंगे ये characters and team taken से participate करेंगे ये characters तो शुरू करते हैं वीडियो का first battle set versus fang get ready fight तो सबसे पहले set के बार में बात कर लेते हैं so set एक android है and set के पास move duplications जैसी abilities है and set street fighter 4 का main boss भी था बट वही taken के fang के पास godfist fighting style के साथ dragon की special power भी है जिससे fang आसानी से बड़ से बड़े चटानों को टुकड़े कर सकता है इसलिए fang set को भी काफी आसानी से defeat कर सकता है बट fang के लिए problem तब होगी जब fang के सामने एक set नहीं बलकि बहुत सारे set होंगे क्योंकि जैसा कि मैंने कहा set एक android है इसलिए street fighter series में set एक दो नहीं बलकि बहुत सारे हैं और एक एक set इतना powerful है जिससे ryu भी defeat नहीं कर पा रहा था बट last में ryu set को defeat कर देता है अपने साथ स्वीन हाडो की dark power से बैटल का result यहीं निकल के आता है कि अगर fang के सामने 2 या 3 set हो तो fang उन set को आसानी से defeat कर सकता है बट अगर fang के सामने 10 या 20 set हो तो fang से भी set को defeat नहीं कर सकता इसलिए battle का winner है fang अब यहाँ पर shocked मत हो जाना है क्योंकि set tournament में बस एकी android को ले जा सकता है जिसे fang के काफी आसानी से defeat कर देगा इसलिए first point जाता है team taken को जिन को भी defeat किया है और दूसरी तरफ है ken so ken भी एक normal human है बट ken के पास कुछ special powers है जैसे हडो ken जिससे ken दूर रहके भी attack कर सकता है और ken के कुछ moves में fire elements भी निकलते हैं इसलिए होरेंग normal humans को तो defeat कर सकता है बट जो special powers करी करते हैं होरेंग उनको defeat नहीं कर सकता क्योंकि होरेंग ने तो जिन को defeat कर दिया था बट जब जिन devil में transform हुआ तो होरेंग devil जिन की powers से भेष हो जाता है इसलिए ये point जाता है team street fighter को so get ready for the next battle योरियन versus lars get ready fight so योरियन के पास electric like powers है एंड योरियन अपनी body को metallic में भी change कर सकता है जिससे योरियन की body काफी hard हो जाती है बट electric like powers तो lars के पास भी है क्योंकि lars भी हाची का son है और ये powers सभी mishima members के पास है इसके अलावा lars karate प्लस taken force martial art भी जानता है जिससे lars ने जिन को भी defeat की है तो दोनों ही character के पास electric like powers है बट street fighter series में हमें योरियन की strength और intelligence के बार में कुछ भी नहीं बताया गया है बट वहीं taken series में lars काफी intelligent और strength वाला character दिखाया गया है क्योंकि lars rocket launcher जैसे weapons को आसानी से रोक सकता है और lars के पास भी electric powers है जिसके थू लार्स योरियन की electric power को रोक सकता है एंड अपनी intelligence से lars योरियन को भी defeat कर सकता है इसलिए इस battle का winner होगा lars और ये point जाता है team taken को next battle is Paul versus Gil so get ready fight so Gil योरियन का भाई है एंड गिल के पास fire and ice को control करने की power है इसके अलावा Gil illuminati का भी leader है जिसके थू गिल और भी जादा powerful है and opponent है Paul and Paul को आप जानते ही हो कि Paul को एक comedy character के तोर पे दिखाये जाता है बट फिर भी Paul में काफी dumb है and इसलिए Paul ने auger को भी defeat किया है बट अगर कभी Paul and Gil में fight हो तो जादा chances है कि winner Gil ही होगा क्योंकि Gil के पास एक ability है कि Gil मरने के बाद खुद को resurrect कर वापस जीवित हो सकता है इसलिए अगर fight में Paul Gil को defeat भी कर दे तब भी Gil resurrect हो वापस जीवित हो जाएगा and तब resurrect हुए Gil को Paul defeat नहीं कर पायेगा इसलिए ये point जाता है team street fighter को अगली battle है ogre versus gokin so ogre एक alien है जिससे ogre के पास काफी सहरी special powers भी है जैसे ogre fly कर सकता है and ogre soul को भी absorb कर सकता है बट वही दूसरी और gokin akuma का भाही होने के बावजूद gokin akuma जितना powerful नहीं है क्योंकि gokin अपनी fighting skills की dark power का use नहीं करता and अगर fight में ogre gokin की soul absorb कर भी ले तो भी gokin अपनी special technique power of nothingness से बच जाएगा बट गोकेन के लिए problem तब होगी जब ogre second form true ogre में transform होगा जहां ogre fire and teleportation के थुरू आसानी से gokin को defeat कर सकता है इसलिए ये point जाता है team taken को so now next battle is gen versus jinpachi so ये दोनों ही character old man है इसलिए दोनों को fight का का काफी experience भी है बट अगर दोनों की battle के बार में बात की जाए तो and इस battle में अगर ghost jinpachi को add ना किया जाए तो तो में भी jinpachi और gen में fight draw होगी बट अगर jinpachi घोष्ट form में fight करे तो obviously उस fight में jinpachi winner होगा क्योंकि घोष्ट form में jinpachi के पास काफी special powers and abilities है जिसका सामना जैन नहीं कर सकता इसलिए इस battle का बिनर होगा jinpachi अब इसके बाद जो battle है वो काफी interesting है क्योंकि this battle is Azazel versus M. Bison so Azazel taken 6 का main boss और एक big ancient demon है जहाँ Azazel के पास laser bean plus crystal powers के साथ और भी कई सारी special powers है वहीं दूसरी और Bison psycho power का use करता है जिसके थूरू Bison काफी powerful है बट इसके बावजूद Bison को काफी सारे fighters ने defeat भी किया है बट Bison हर बार नहीं body के साथ वापस आ जाता है बट यहाँ पर Bison को बस एक ही मौका में लेगा क्योंकि यह fight tournament में हो रही है और रही बात winner की तो no doubt इसमें Azazel ही winner होगा क्योंकि आप सब एक important बात भोल रहे हो कि Azazel को वही मार सकता है जो Devil Jin केरी करता हो इसके अलबा कोई और power Azazel को नहीं मार सकती इसलिए इस battle में Azazel ही winner होगा तो इसलिए यह point जाता है team taken को तो अब next battle is protagonist versus protagonist I mean Jin versus Ryu So दोनों ही protagonist की power और other form almost same ही है जैसे जिन के पास half devil jin और true devil jin form है वहीं दूसरी और Ryu के पास evil ryu और कागे जैसे forms है एंड इनकी story में भी दोनों protagonist अभी तक अपने true form को control नहीं कर पाते हैं एंड इनके versus battle के बारे में अगर आप और भी detail में जानना चाते हो तो मैंने इस पर एक separate video बनाई है जिसमें battle draw हुई थी एंड इसलिए मैंने इस battle में भी Jin and Ryu की fight को draw रखा है क्यूंकि दोनों ही अभी equal powers को carry करते हैं एंड tournament में इसकी possibility हो सकती है कि Jin and Ryu fight करते करते unconscious ही हो जाए इसलिए मैंने decision लिया है कि अब tournament में Jin and Ryu आगे fight नहीं कर सकते because दोनों unconscious हो चुके हैं बट दोनों टीम को एक एक point ज़रूर मिलेगा सो अब next battle है Oro versus Hiachi So get ready, fight So Oro Sanjutsu fighting style का use करता है एंड Oro ने Ryu को भी fighting के training दी है इसके अलब Oro के पास काफी सारे special powers तो है ही जिससे Oro अकुआ से भी battle कर चुका है and I think कि Oro एक ऐसा character है जो कभी भी किसी से defeat नहीं हुआ है वहीं दूसरी और taken series में Hiachi को beast के रूप में दिखाया जाता है and Hiachi एक ही martial art Mishima fighting style का use करता है जिसके through Hiachi इतना जादा powerful है कि वो ही मस की power limit को भी हर बार तोड़ देता है इसलिए Hiachi कई बार death को भी survive कर चुका है and कई बार survive कर चुका से मतलब ये भी होता है कि वो character कई बार defeat भी हो चुका है इसलिए इस battle में Oro winner होगा क्योंकि भले Hiachi काफी बार death को survive कर चुका है बट Hiachi एकुमा से भी defeat हुआ है and इस battle में मतलब कि मेरे इस tournament में death battle नहीं चल रही है बस opponent को defeat करना है इसलिए Hiachi death battle में तो survive कर सकता है बट अगर बात defeat करने की है तो Oro Hiachi को defeat कर देगा इसलिए ये point जाता है team street fighter को तो currently taken 7 में काजुया अपना true devil form unlock कर चुका है जिसके थरू काजुया अब और भी जाता powerful बन चुका है जिससे काजुया ने अपने father Hiachi को defeat नहीं बलकि जान से माड दिया था मेंस की currently काजुया full potential पर है वही अकुमा ने taken 7 में अभी तक किसी भी fight में अपना कोई भी form activate नहीं किया है जबकि अकुमा के पास भी दो dangerous form है शेन अकुमा और ओनी एंड ओनी के बारे में मुझे बताने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है कि अकुमा को ओनी form कितना जादा powerful है एंड अकुमा immortal भी है अब देखो ऐसा भी नहीं है कि अकुमा को defeat नहीं किया जा सकता अकुमा को भी defeat किया जा सकता है वो बात अलग है कि अकुमा को मारा नहीं जा सकता बट defeat किया जा सकता है क्योंकि स्टीट फाइटर स्रीज में भी कई सारे characters ने अकुमा को defeat किया है सो battle का conclusion यहीं निकल के आता है कि अगर akuma को battle जीतना है तो akuma uniform का use करके ही जी सकता है इसलिए इस point के साथ team street fighter के point ए 5 और team taken के point से 6 सो battle अभी खतम नहीं हुई है नहीं taken team अभी tournament जीती है क्योंकि अब उनमें battle होगी जो जो winners थे बट वीडियो को में ज्यादा लंबा करके boring नहीं बनाना चाहता इसलिए अब हम versus battle को जल्दी जल्दी करेंगे जिसमें मैं बस winner का नाम और winning का reason बताऊंगा क्योंकि आप सभी characters की powers के बारे में जानी चुके हो सो team street fighter में बचे हैं ये characters और team taken में बचे हैं ये characters अगली battle है Oro versus Lars जिसमें no doubt Oro ही winner होगा क्योंकि जब Oro Akuma से fight में बस एक हांत का use करता है तो Oro के सामने तो Lars उसके लिए कुछ भी नहीं है इसलिए battle में Oro winner होगा next battle है Oro versus Gil and this battle में I think कि Oro winner होगा क्योंकि भले ही Gil के पास resurrect होने की power है बट Gil बस एक ही बार resurrect हो सकता है इसलिए resurrect हुए Gil को Oro का second form true Oro defeat कर देगा इसके अब the last battle है जिनपाची versus Akuma जिसमें आसानी से Akuma जिनपाची को defeat कर देगा क्योंकि जिन ने भी spread जिनपाची को अपने human form में ही काफी आसानी से defeat कर दिया था सो अब दोनों ही टीम के दो-दो character सी बचे हैं Akuma, Oro and Ogre Fang and अब team taken के point से 8 and team street fighter के point से 7 सो अब देखते हैं इने में से कौन winner होता है Oro versus Fang अब देखो नमें winner का decision ले पाना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि दोनों ही character काफी powerful है बट इस fight में जब Fang अपनी God fist और Dragon God की power का use करेगा तब Oro को भी अपने दोनों हाथों का use करना ही पड़ेगा बट तब भी Oro को काफी difficulty होगी Fang को defeat करने में बट I think कि Oro Fang को defeat कर ही देगा बट Oro की भी हालत कुछ ऐसी हो जाएगी इसलिए battle में winner है Oro इसके बाद the next battle है Akuma versus Ogre अब भले ही Akuma काफी powerful demon है बट Oger भी काफी powerful alien है and I think कि Akuma Shin Akuma में transform हो Ogre को defeat कर देगा including true Ogre बट अगर Ogre अपनी full powers का use करे तो Akuma को भी uniform का use करना होगा तब जाकि Akuma Ogre को defeat कर पाएगा तो ये point भी जाता है team street fighter को and अब team street fighter के point से 9 and team taken के point से 8 बट battle अभी भी खतम नहीं हुई है क्योंकि team taken का एक character Azazel अभी भी बचा है और अभी team street fighter के दो characters बचे हैं Oro and Akuma जिसमें Azazel बस अपने एक laser bean से Oro को defeat कर देगा क्योंकि Oro पहले सही काफी घायल और काफी ठका हुआ है जो खुद भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं इन दोनों में battle कैसे करवाँ क्योंकि दोनों ही character immortal है मतलब कि दोनों मर नहीं सकते and Azazel को तो कोई devil की पर ही मार सकता है बट यहाँ यह बात भी important है कि भले ही characters मर नहीं सकते बट थकार के defeat हो सकते हैं और हमें यहीं चाहिए and यह Akuma काफी fighter से fight कर थक चुका है बट वहीं Azazel बस एकी fighter से लड़ा है इसलिए Azazel अभी काफी active है and अगर इस time ओनी और Azazel fight करेंगे तो दोनों की fight endless चलेगी ठीक Asura और Akuma के जैसा क्योंकि दोनों मरेंगे नहीं और ठकेंगे भी तो साथ में इसलिए इस battle का फैसला मैं नहीं कर सकता कि इन में कौन winner होगा and यह decision मैं आप पे छोड़ता हूँ कि इन दोनों में कौन winner होगा comments में बताना but आपके इस decision को easy बनाने के लिए मैं आपको कुछ points and theories बता देता हूँ जैसे ये बात तो आपको भी पता है कि आजजल को devil कीपर ही मार सकता है बट हम ये बात भूल रहे हैं कि आकुमा भी demon कीपर है और devil और demon एक ही होता है मतलब कि ये words अलग हैं बट इनके meaning एक ही हैं जैसे भगवान के कई नाम होते हैं वैसे ही शैतान के भी कई नाम होते हैं इसलिए demon और devil एक ही होता है सो इसका मतलब अकुमा आजजल को मार सकता है बट यहां भी एक problem है क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि आजजल को devil कीपर तो मार सकते हैं बट वही devil कीपर मार सकता है जो आजजल के devil से connected हो जैसे जिन और काज़ूया क्योंकि इनके लिए अजजल डेविल जीन का पहला होश्ट था सो गईस यही थे वो कुछ points NDC की साथ स्टीक फाइटर वर्सिस टेकन का वर्सिस बैटल मेरे नजर में ड्रॉआ होता है बट आप comments में बता सकते हो कि अजजजल और अकुमा में कौन विनर होगा और इन में से जो भी विनर होगा वो टीम टार्निमेट की विनर होगी साथी comments में बताना कि आपको यह वर्सिस बैटल कैसा लगा क्योंकि मैंने इसे कुछ different तरीके से explain किया था और वीडियो में काफी महनत लगी है तो प्लीज लाइक करके जाना वीडियो को और सब्सक्राइब करके बेल लोटिफिकेशन दबा लेना बिलूँगों मैं आप से अपने अगली वीडियो में तब तक ले गुडबाई एंड टेक कियर